आजकल हम सभी चाहते हैं कि कम मेहनत में कुछ टेस्टी सा बन जाए, मेहनत भी ना हो और टेस्ट भी वाव हो। तो ऐसी ही एक रेसिपी मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ और अगर आपको आज की वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक शेयर करें, साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। चलिए देखते हैं रेसिपी। तो सबसे पहले यहाँ पर ले लिया है मैंने एक बड़ा सा मिक्सिंग बोल और इसमें मैंने ऐड कर दिया है एक कप के करीब बेसन। तो नॉर्मल बेसन है, मोटा पतला आप कोई भी ले सकते हैं जो भी आपके पास है। इसके बाद यहाँ पर मैं डाल रही हूँ प्याज बारीक कटा हुआ एक चौथाई कप, एक चौथाई कप ही बारीक कटे हुए टमाटर, सीड्स मैंने हटा दिए हैं। इसके साथ एक चौथाई कप ही यहाँ पर डाल दिया है मैंने शिमला मिर्च। तो सब्जियाँ जो भी ले रही हूँ आप जो पसंद हो वो ऐड कर सकते हैं, जो पसंद नहीं है वो आप स्किप कर सकते हैं। यहाँ पर मैंने ग्रेट करके गाजर ले लिया है। इसके साथ यहाँ पर ले लिया है मैंने हरा धनिया और साथ ही साथ यहाँ पर मैं ऐड कर रही हूँ हरी मिर्च बारीक कटी हुई, तो ये अपने स्वाद के अनुसार ले सकते हैं। और बस इतनी ही सब्जियां मैं डाल रही हूँ, आप चाहें तो कोई और सब्जियां डालना चाहें तो डाल सकते हैं। यहाँ पर मैंने अदरक का पेस्ट लिया है आधा चम्मच, आप चाहें तो ग्रेट करके भी अदरक ले सकते हैं। इसके बाद मैंने जीरा पाउडर, हल्दी पाउडर डाल दिया है और साथ ही साथ यहाँ पर मैं डाल रही हूँ कश्मीरी लाल मिर्च का पाउडर। तो आप अपने स्वाद के अनुसार मिर्च मसाले डाल सकते हैं, जो भी आपको पसंद हो वैसे इसमें ऐड कर सकते हैं। इसके बाद यहाँ पर मैंने डाल दिया है नमक और कुछ इसमें नहीं डाल रही हूँ मैं, अच्छे से पहले इसे हम ड्राई में ही मिला लेंगे। तो क्योंकि सब्जियों में काफ़ी मॉइस्चर है तो पहले हम इसे ड्राई में मिलाएंगे, इसके बाद हम इसमें थोड़ा थोड़ा पानी ऐड करेंगे। और ये जो रेसिपी मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ ये है बेसन चीले की रेसिपी। बस इसमें मैंने काफ़ी सारी सब्जियाँ ऐड की है, जिसकी वजह से ये काफ़ी हेल्दी हो गया है, टेस्टी हो गया है और साथ ही साथ इसे बनाना भी आसान है। तो इस नाश्ते को आप सुबह के ब्रेकफास्ट में तो बना ही सकते हैं, बच्चों के लंच बॉक्स में भी इसे डाल सकते हैं और इसके साथ आप शाम की चाय के साथ भी इसे गर्मा गर्म बनाकर सर्व कर सकते हैं। फटाफट बन जाता है, ज़्यादा टाइम नहीं लगता इसे बनाने में। तो यहाँ पर मैंने इसे इस तरीके का बैटर बना के तैयार कर लिया है। तो बहुत ज़्यादा पतला नहीं करना है, इस तरीके का ही बैटर हमें रखना है। और अब बना लेते हैं इसके चीले। आप चाहें तो इस बैटर को अप्पम पैन में भी आप इसे डालकर आराम से पका सकते हैं। मैं यहाँ पर इसके चीले बनाने वाली हूँ। इसके लिए मैंने एक नॉनस्टिक तवा ले लिया है, थोड़ा सा मैंने घी अप्लाई किया इसके ऊपर, बहुत ज़्यादा तेल घी इसमें मैं नहीं डालने वाली हूँ। और इसके बाद यहाँ पर मैं इस तरीके से दो बड़े स्पून इस तरीके से मैं डाल देती हूँ ये बैटर और इसे हम फैला देंगे। तो बहुत ज़्यादा पतला नहीं करेंगे, हल्का सा मोटा ही रखेंगे। तो इस तरीके से मैंने इसे फैला दिया है और इसे कवर करके पका लेंगे, जिससे कि ये अंदर तक बहुत अच्छे से पक जाएगा। तो यहाँ पर देखिए इस तरीके से मैंने फैला लिया है और एक बार में ही परफेक्ट बनता है ये। तो मैं इसे कवर करके पका लेती हूँ। इसके साथ मैं बनाने वाली हूँ बहुत ही टेस्टी और आसान सी चटनी की रेसिपी। तो यहाँ पर मैं डाल रही हूँ धनिया, तो एक कप के करीब धनिया है यहाँ पर, मैंने जैसे मोटा मोटा ही कट किया है। तो धनिया की दही वाली चटनी यहाँ पर मैं बनाने वाली हूँ। एक हरी मिर्च मैंने डाल दिया है। एक बार आप ज़रूर ट्राई करें, दही वाली चटनी बहुत ज़्यादा टेस्टी लगती है। पाँच मैंने लहसुन की कलियाँ डाली है। इसके साथ ही आधा कप इसमें मैं ऐड कर रही हूँ दही। तो एक कप धनिए में आधा कप मैंने यहाँ पर दही ऐड किया है और नमक यहाँ पर मैं डाल देती हूँ। इसके बाद यहाँ पर मैं थोड़ा सा अदरक डाल रही हूँ। तो यहाँ पर ये मेरे पास पेस्ट था तो मैंने पेस्ट डाल दिया। आप चाहें तो आधा इंच अदरक के टुकड़े को कट करके डाल सकते हैं, छोटे छोटे टुकड़े करके। और यहाँ पर इसे मैंने ग्राइंड कर लिया है। पानी का यूज़ नहीं करना है, दही की वजह से जो हमारी चटनी है बिल्कुल स्मूथ सी पिस जाएगी।
तो ये हमारी धनिया की चटनी तैयार हो गई दही वाली। और चीला भी हम चेक कर लेते हैं। तो एक तरफ से ये अच्छे से पक गया है तो बहुत ही हल्का हल्का सा हम घी किनारों पे लगा देंगे, जिससे कि आसानी से निकल भी जाएगा और आराम से ये पक भी जाएगा। तो ये मैंने लगा दिया है। इसके बाद मैं इसे पलट लेती हूँ। पलटने के बाद भी मैं इसे कवर करके पका लेती हूँ ताकि ये अच्छे से दूसरी तरफ से भी क्रिस्पी होने तक पक जाए। और इसके बाद जो हमारा ये चीला है बिल्कुल तैयार हो गया है। देख सकते हैं कितना प्यारा सा कलर भी आया है इसमें। और जो सारे बटर से इसी तरीके से मैं चीला बना के तैयार कर लूँगी। तो चलिए करते हैं इसे सर्व। तो सर्व करने के लिए मैंने यहाँ पर ले ली है प्लेट और इसमें मैंने जो भी चीले बनाए हैं, तो अभी मैंने फ़िलहाल दो ही चीले बनाए हैं और मैं इसे सर्व कर लेती हूँ। साथ ही साथ जो हमने चटनी बनाई है वो, तो इस चटनी के साथ ये बेसन के चीले बहुत ज़्यादा टेस्टी लगते हैं। एक बार आप ज़रूर ट्राई करें ये नाश्ता और फैमिली फ्रेंड्स में शेयर करें ये रेसिपी। मेरे साथ कमेंट करके बताएं कि ये बेसन के चीले की रेसिपी आपको कैसी लगी। मिलते हैं नई रेसिपी के साथ नए वीडियो में, तब तक के लिए bye, take care, thanks for watching.